Hello everyone, welcome to Abhipedia powered by Abhimanyu IAS and CSAT paper two के लिए आज की क्लास के अंदर हम डिस्कस करेंगे simple interest. Okay, simple interest पे कुछ इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस मैं आप लोगों को साथ में डिस्कस करने वाली हूँ, तो मेरे साथ में सभी ने सॉल्व करना है और देखना है कि हाँ जी कितना Simple Interest आप लोगों का क्लियर है, कंसेप्ट भी उसके अंदर आप लोगों का क्लियर हो जाएगा। तो कुछ इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस हम डिस्कस कर रहे हैं सीसेट के लिए Simple Interest पे बेस्ड। ओके, इसके बाद में जो प्रीवियस ईयर में जो क्वेश्चंस आए हुए थे वो भी हम डिस्कस करेंगे Simple Interest पे बेस्ड। ओके, तो अब देखिए क्वेश्चन है आपके पास में, a man invest a sum at a certain rate of interest. Certain का है उसने क्या वर्ड यूज हुआ है, certain rate of interest on simple interest. कैसे जा रहा है, जब इंटरेस्ट की बात आती है तो बेटा देखो Simple Interest कंपाउंड इंटरेस्ट दो तरह से इंटरेस्ट आते हैं। तो, अ, Simple Interest भी डिस्कस कर रहे हैं आज की क्लास के अंदर, हम Simple Interest डिस्कस कर रहे हैं और नेक्स्ट क्वांट के क्लास के अंदर लो-, हम कंपाउंड इंटरेस्ट भी डिस्कस करेंगे। ओके, तो अभी देखिए Simple Interest का क्वेश्चन है यहाँ पे कि एक आदमी है और उसने कुछ रेट ऑफ इंटरेस्ट के ऊपर Simple Interest के अंदर पैसा लगाया and got 60% more amount after 8 year. 8 साल के बाद में उसको 60% ज्यादा अमाउंट मिल गई। ठीक है, अब कह रहा है if he invest 9600 at the same rate of interest on SI then find the total interest he would get after 4 year. तो 4 साल बाद उसको कितना मिलेगा। अब बात यहाँ पे मेन आ रही है कि सबसे पहले हमें रेट पता होनी चाहिए कि किस रेट के ऊपर पैसा लगाया जा रहा है। ओके, तो अब यहाँ पे देखो उसने क्या कहा है कि अगर वो कुछ पैसा लगा रहा है तो उसको 60% ज्यादा मिल रहा है कितने टाइम के बाद में, 8 साल के बाद में। मीन्स what कि अगर उसने 100 रुपए लगाए हैं, ठीक है, 100 रुपए अगर उसने लगाए हैं तो 100 रुपए से उसको कितने मिल रहे हैं, 160 रुपए मिल रहे हैं। कितने टाइम के बाद में, 8 साल के बाद। डन। दैट मीन्स कि 8 साल का उसको Simple Interest कितना मिला, 60 रुपीज मिला। कितना मिल रहा है उसको, 60 रुपीज का Simple Interest मिल रहा है। मीन्स what कि एक साल का Simple Interest कितना मिला, 1 ईयर का जो Simple Interest होता है that is called the rate of interest. Okay, on 100, तो यहाँ पे 100 ही हमने वैल्यू ली है। दैट मीन्स what कि यहाँ पे हो गया हमारे पास में, अ, 60/80। वैल्यू क्या आ गया आपके पास में, 60/80 आ गया, 8 आ गया, सॉरी 80 नहीं है, 8 ईयर्स है बेटा, एट, एट्टी ईयर्स नहीं है, 8 ईयर्स है। ओके, तो ये आपके पास में रेट ऑफ इंटरेस्ट आ गया, ये हो गया आपके पास में 15 चौके 60 और दो, 15/2%। क्लियर। एक तो यहाँ से डायरेक्टली कर सकते हो, ऐसे भी कर सकते हो आप। हाँ जी, अगर आपको रेट ऑफ इंटरेस्ट कैलकुलेट कर रहा है तो रेट ऑफ इंटरेस्ट हमें पता है कि Simple Interest का फॉर्मूला क्या आता है, ज्यादा ना करो, P R T by 100।
ये चलता है, तो रेट ऑफ इंटरेस्ट क्या हो जाएगी, ये इधर चला गया, simple interest into hundred divided by principal into time. Okay, तो अगर सौ रुपए से उसको एक सौ साठ मिल रहा है, दैट मीन्स कि सिक्सटी रुपीज का इंटरेस्ट मिल रहा है उसको। तो यहाँ से भी आप रेट कैलकुलेट कर सकते हो। क्या करोगे, sixty into hundred divided by principal क्या लिया हमने सौ और टाइम कितना है आठ साल। देखो सेम वैल्यू आ गई आपके पास में fifteen by two percent. Done. अब बात आ रही है कि उसने कहा है कि if he invest ninety six hundred at the same rate of interest on the S I then find the total interest he would get after four year. चार साल के बाद में उसको कितना Simple Interest मिलेगा अगर वो नाइन्टी सिक्स हंड्रेड रुपीज लगा रहा है सेम रेट ऑफ इंटरेस्ट पे। तो क्या हो गया, principal into rate into time. Okay, solve करेंगे, सॉल्व करेंगे तो आपका आंसर आ जाएगा। ये हो गया पंद्रह दूनी तीस, तीन से अगर करते हो तो ये हो गया आपके पास में छः छः तिया अट्ठारह, नौ तिया सत्ताईस और एक अट्ठाईस। हाँ जी, वैल्यू आ गया आपके पास में टू एट एट जीरो। बताओ कोई डाउट इसके अंदर? हाँ जी, कोई भी डाउट आ रहा हो? सबसे पहले क्या किया हमने, पहले रेट फाइंड आउट कर ली, जब हमारे पास में रेट आ गई तो उसको हमने पुट किया और Simple Interest फाइंड आउट कर लिया। डन। नेक्स्ट देखिए, नेक्स्ट क्वेश्चन है स्क्रीन पे, नेक्स्ट क्वेश्चन है स्क्रीन पे, देखिए क्या है, क्या है क्वेश्चन आपके पास में, a sum of rupees x. अब देखो यहाँ पे भी क्या कह रहा है, a sum of rupees x is invested in a scheme offering simple interest for two years at rate of interest twenty percent per annum. Okay, a sum of rupees two x, अब कोई दूसरी अमाउंट है, टू एक्स मीन्स डबल कर दी उसने अपनी amount, invested in the same scheme. जब बात आ रही है सेम स्कीम, तो सेम स्कीम मीन्स what कि रेट ऑफ इंटरेस्ट दोनों में सेम है। रेट ऑफ इंटरेस्ट क्या है, दोनों में सेम है, तो दोनों में रेट ऑफ इंटरेस्ट सेम है, कितना है, दैट मीन्स कि twenty percent for three years. If the difference between the interest received after the respective periods is rupees fifteen twenty four, then three x की वैल्यू क्या होगी, ये क्वेश्चन है। तो अब यहाँ पे देखो कि सीधी सी बात है, जिसमें ज़्यादा आपके पास में जो ज़्यादा वैल्यू है उसके अंदर आपको ज़्यादा मिलेगा, ठीक है, ज़्यादा मिलेगा Simple Interest, दैट मीन्स कि इसकी वैल्यू के अंदर से इसका Simple Interest आपको माइनस करना है। तो इस केस के अंदर अगर हम देखें तो Simple Interest कितना बनेगा, principal into rate into time divided by hundred. और जो दूसरी स्कीम थी इसके अंदर कितना मिलेगा, x into rate into time, पहले वाले में क्या था, दो साल का बटा सौ, और ये डिफरेंस आपके पास में गिवन है पंद्रह सौ चौबीस के इक्वल। ओके, सॉल्व करेंगे आपके पास में वैल्यू आ जाएगी। तो अगर हम सिंपल देखें इसको तो ये हमारे पास में देखो कितना आ गया, बीस या साठ, साठ दूनी एक सौ बीस, ठीक है, हाँ जी, यह पे हो गया आपके पास में साठ दूनी एक सौ बीस, और यहाँ पे जो पहली स्कीम थी उसके अंदर कितना हो गया ये बीस दूनी चालीस, चालीस तो चालीस, एक सौ बीस से चालीस गया, अपने पास में कितना बच गया eighty, eighty by hundred x बच गया, और ये वैल्यू किसके इक्वल है, पंद्रह सौ चौबीस के इक्वल है। ठीक है, इसको कैंसिल आउट कर लो, ये देखो आठ की टेबल से अपना जा रहा है, हाँ जी ये आठ की टेबल से नहीं जा रहा, चार से जा रहा है, चार दूनी आठ, और इसको अगर हम करेंगे तो ये जा रहा है अपने पास में चार तिया बारह, चार आठे बत्तीस, चार एकम चार, ओके दो से बच गया गया पाँच, तो एक्स की वैल्यू क्या आ गई, this will be five. Okay हम्म हाँ जी देखिए क्या आ गया ये आपके पास में, आ, जो वैल्यू है इसको कैलकुलेट करो कितना आ गया ये आपके पास में, चार से दो पाँच, पाँच से चार से ये कितना आएगा, चार चौके सोलह, चार तिया बारह, चार आठे बत्तीस, चार एकम चार, पाँच से करो पाँच, पाँच आठे चालीस, चार पाँच तिया पंद्रह, पंद्रह और चार उन्नीस, ये हो गया हमारे पास में उन्नीस सौ पाँच। कितनी वैल्यू आ गई आपके पास में, उन्नीस सौ पाँच रुपये। तो एक्स की वैल्यू क्या है, उन्नीस सौ पाँच रुपये। अब यहाँ पे क्वेश्चन क्या है कि थ्री एक्स की वैल्यू कैलकुलेट करो, तो थ्री एक्स की वैल्यू कितनी आ जाएगी, हाँ जी three x that means what, three into, colour change कर देते हैं इसका, हाँ जी थ्री एक्स की वैल्यू कितनी आ जाएगी, three into nineteen zero five. Okay इसको सॉल्व करोगे ये हो गया पंद्रह और उन्नीस में सत्तावन, सत्तावन सौ पंद्रह, तो आंसर क्या आ जाएगा, option A will be the correct answer. हाँ जी बताओ कोई डाउट, क्लियर? एक बात देखो कि अगर हम बात कर रहे हैं यूपीएससी की, तो यूपीएससी के अंदर बेटा डायरेक्ट क्वेश्चन नहीं आता, डायरेक्ट क्वेश्चन नहीं आता, इजी क्वेश्चन आएगा। मैं ये नहीं कह रही कि डिफिकल्ट आएगा, इजी क्वेश्चन आएगा बट डायरेक्ट नहीं आएगा, थोड़ा लॉजिकल होगा। अब इसमें भी क्या था, सिर्फ कैलकुलेशन ही है और है क्या इस क्वेश्चन में, कुछ भी नहीं है, सिर्फ एक्स दे के स्टूडेंट्स को कंफ्यूज करने की कोशिश की जा रही है और कुछ भी नहीं है। ओके देखो नेक्स्ट क्वेश्चन करते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन देखो क्या है, पंद्रह सौ रुपए है इन्वेस्ट करें, fifteen hundred rupees is invested in scheme A at R percent per annum simple interest, another amount fifteen hundred minus X is invested in scheme B at two R percent simple interest. After four years interest earned from scheme A is twenty five percent less than scheme B, then find the value of X. अब यहाँ पे देखो कुछ नहीं है इस क्वेश्चन के अंदर, Simple Interest की बात हो रही है, कुछ भी नहीं है, बस सिर्फ कंफ्यूज करने के लिए वेरिएबल्स डाल दिए, ठीक है। तो कंफ्यूज नहीं होना हमने। क्या है, एक स्कीम है ए, ठीक है, एक हमारे पास में दूसरी स्कीम है बी, ठीक है। फर्स्ट स्कीम के ऊपर Simple Interest कितना मिलेगा, प्रिंसिपल इनटू रेट कितनी है, आर परसेंट, ठीक है जी। हाँ जी, दूसरा है टाइम आपके पास में दोनों केसेस में फोर इयर्स कह रहा है, तो टाइम कितना आ गया आपके पास में, फोर इयर्स। अगर हम स्कीम बी की बात करें तो यहाँ पे कितना पैसा है आपके पास, फिफ्टीन हंड्रेड माइनस एक्स, रेट कितनी है टू आर, टाइम कितना है फोर, डिवाइडेड बाई हंड्रेड।
क्लियर। अब उसने कहा कि जो चार साल बाद जो Simple Interest मिलेगा इस ए स्कीम के अंदर बी से कितना मिलेगा, 25% लेस मिलेगा। 25% लेस दैट मीन्स कि 75% मिलेगा। दैट मीन्स कि अगर मैं इसको इक्वल करूँ तो कितना हो गया ये इसका 75% है। सिंपल यही कह रहा है, बस क्वेश्चन क्लियर हो गया। उसने क्या कहा है कि ए स्कीम 25% लेस मिलेगा, लेस मिलेगा मतलब कि ये वाली जो वैल्यू है ये इसके इक्वल करने के लिए मुझे क्या करना पड़ेगा, इसको 75% है, 100% मतलब दोनों इक्वल, 100% मीन्स दोनों इक्वल, 25% लेस दैट मीन्स कि 75%। ओके, तो अब इसको सॉल्व कर लो, ये आपका कैंसिल आउट हो गया, आर से आर, चार से चार कैंसिल आउट हो गया, ये हो गया पच्चीस तीन पचहत्तर, पच्चीस चौके सौ। ओके, ये हो गया बेटा आपके पास में, हाँ वैल्यू आ गई, ये भी कैंसिल आउट हो गया, ये हो गया हमारे पास में 2। ओके, तो यहाँ से इसको सॉल्व करो, ये वैल्यू आ जाएगी आपके पास, क्रॉस करेंगे 2 इसके साथ मल्टीप्लाई किया 3000, इसको 3 के साथ में मल्टीप्लाई किया, ये हो गया अपने पास में 4500 माइनस थ्री एक्स। ओके, थ्री एक्स की वैल्यू आ गई आपके पास 1500, दैट मीन्स कि एक्स की वैल्यू क्या है 500। ओके, हाँ जी बताओ, क्लियर? तो आंसर क्या आ जाएगा आपके पास में, option A will be the correct answer, option A will be the correct answer. Simple question था, सिंपल था। हाँ जी, नेक्स्ट देखो, चलो नेक्स्ट खुद से करने की एक बार कोशिश करनी, कोशिश करो एक बार, क्या है, Ashu invested rupees A in scheme P, एक स्कीम है पी और उसके ऊपर पैसा इन्वेस्ट किया है उसने, और दूसरी स्कीम पे है क्यू, उसके अंदर इन्वेस्ट किया ए प्लस फोर हंड्रेड। एक स्कीम है पी जिसके अंदर उसने पैसा इन्वेस्ट किया है ए रुपीज, ठीक है, दूसरी स्कीम है क्यू, उसके अंदर उसने पैसा इन्वेस्ट किया है A plus four hundred. He got 10% per annum and 12% per annum simple interest on scheme P and Q. Means इस पे मिल रहा है उसको 10%, ठीक है, इस पे मिल रहा है उसको 12%. After 2 years he got total 976 as interest from both the schemes. अब दो साल के बाद में उसको टोटल मनी कितना मिला है, 976 मिला है। टाइम दैट मीन्स कि इसमें भी 2 इयर्स है और इसके अंदर भी 2 इयर्स है। क्लियर? Simple Interest कैलकुलेट करो दोनों का, दोनों का Simple Interest करेंगे तो ये कितना हो गया आपके पास में, यस ये हो गया आपके पास में twenty A, twenty percent of A, और ये हो गया हमारे पास में, अ, 24% of A plus 400, और ये टोटल अमाउंट किसके इक्वल कह रहा है, 976 के इक्वल कह रहा है। डन, सॉल्व कर लोगे, सॉल्व करोगे तो वैल्यू कितनी आ गई, हाँ जी इसमें भी परसेंट है, इसमें भी परसेंट है, सीधा उधर जाके 100 से मल्टीप्लाई कर देंगे। परसेंट का मीनिंग क्या होता है, यस परसेंट मीन्स क्या होता है आपके पास में, डिवाइडेड बाई 100, इसका मैंने किया डिवाइडेड बाई हंड्रेड, ओके, और यहाँ पे भी हमने क्या कर दिया डिवाइडेड बाई हंड्रेड, तो ये हंड्रेड इधर चला जाएगा, कोई इसमें इश्यू नहीं, मेरे ख्याल में ये तो सिंपल ही पॉइंट था, कुछ भी नहीं है इसके अंदर, तो ये हंड्रेड आपका इधर चला गया। डन। सॉल्व करोगे, सॉल्व करेंगे कितना आ गया फोर्टी फोर ए प्लस चौबीस चौके छियानवे, छियानवे सौ is equal to nine seven six double zero, छियानवे सौ इधर आके क्या हो गया माइनस हो गया, माइनस हो गया तो वैल्यू कितनी आ जाएगी, ये हो गया आपके पास zero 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 eight eight, okay. Forty four से इसको कैंसिल किया, कितना आ गया आपके पास में दो हजार। That means कि ए की वैल्यू क्या है आपके पास में टू थाउजेंड। डन। क्या थी, what is the value of A, A की वैल्यू आ गई टू थाउजेंड। डन। नेक्स्ट देखिए, नेक्स्ट क्वेश्चन है स्क्रीन पे, नेक्स्ट क्वेश्चन है स्क्रीन पे, क्या है, the interest earned on a sum twenty four thousand. अगर समझ आ रहा है तो वीडियो को लाइक कर देंगे, शेयर कर देंगे अपने फ्रेंड्स के साथ में। हाँ जी, अगर समझ आ रहा है सभी को तो वीडियो को लाइक करेंगे, शेयर करेंगे। जिन्होंने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। और ये जो वीडियो है this is under exam specific questions, okay. तो इसका डिस्क्रिप्शन में लिंक अवेलेबल है, इस सीरीज को सभी ने ज्वाइन करना है। इसके अलावा एक प्रीवियस ईयर क्वेश्चन सीरीज भी है, उसको भी सभी ने ज्वाइन करना है। इसके कोई चार्जेस नहीं है, सभी ने ज्वाइन करना है, ओके। काफी हेल्पफुल रहेगी ये आप लोगों के लिए। अब देखो क्या है question, the interest earn on a sum of twenty four thousand invested at certain rate of simple interest for four years is this. If the same sum is invested at more rate of percent for three years, then what will be the amount? तो अमाउंट कितनी रहेगी? अब यहाँ पे भी देखो आपके पास में Simple Interest गिवन है, टाइम गिवन है, प्रिंसिपल गिवन है, रेट फाइंड आउट कर सकते हैं, रेट फाइंड आउट कर लिया। अब जो रेट आई है उससे नई रेट क्या करनी है, आठ परसेंट ज्यादा लेनी है, उससे कैलकुलेट कर लेना, Simple Interest आएगा, प्रिंसिपल में ऐड कर देंगे, अमाउंट आ जाएगी। सिंपल। देखो क्या करना यहाँ पे, अगर मैं इसके अकॉर्डिंग ये जो मेरे पास में डाटा गिवन है इसके अकॉर्डिंग देखती हूँ तो रेट फाइंड आउट कर सकते हैं। रेट क्या हो जाएगा आपके पास, simple interest, simple interest into hundred divided by principal into time, okay. ये तीन जीरोस आपकी डायरेक्टली इसके साथ में कैंसिल आउट होगी, चार से करो, ये हो गया चार दूनी आठ, चार आठे बत्तीस, चार आठे बत्तीस, चौबीस से वन टू, that means कितना आ गया आपके पास में ट्वेल्व परसेंट आ गया। कितना आ गया, twelve percent rate of interest आ गया। जब twelve percent rate of interest आ गया तो उस केस के अंदर देखो, जब हमारे पास में रेट ऑफ इंटरेस्ट कितना है ट्वेल्व परसेंट, तो उस केस के अंदर अब उसने कहा कि अगर सेम सम मीन्स कि ये जो प्रिंसिपल है ठीक है, इसको 8 मोर रेट पे लगाएंगे, 8 मोर रेट पे लगाएंगे, that means कि रेट कितना हो गया आपके पास में, 20% हो गया। भाई 12% तो था, 8% और बढ़ा दिया, 20% हो गया, ठीक है। और टाइम क्या कह रहा है, 3 इयर्स है, तो आपके पास में Simple Interest कितना आ जाएगा, देखो इंटरेस्ट कितना आ गया, 24,000 गुणा 20 गुणा 3/100। क्लियर, कैलकुलेट करो, वैल्यू आ जाएगी। ये आ गया आपके पास, अ, चौबीस, चौबीस छिके एक सौ चौतालीस, ठीक है, हाँ जी, आ, कितनी आ जाएंगी, 2 जीरोस आएंगे बेटा। Simple Interest आ गया। अब Simple Interest मेरे पास में है, प्रिंसिपल है, क्या फाइंड आउट करनी है, अमाउंट फाइंड आउट करनी है, तो अमाउंट कितनी आ जाएगी, दोनों को एडअप कर दोगे, दोनों को ऐड करेंगे, वैल्यू कितनी आ गई, 0 0 4 4 और 4 8 और 3, 38400, 38400 will be the correct answer. तो आंसर क्या आ जाएगा, क्लियर, कोई डाउट इसमें, समझ आ रहा है, क्लियर है? ओके, नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ मूव करते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है स्क्रीन पे, देखिए क्या है। हाँ जी, नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए क्या है। The ratio of amount invested in scheme A and scheme B is two ratio three. अभी जो क्वेश्चन था उसके अंदर आपके पास में अलग-अलग स्कीम्स पे डाटा आ रहा था और उसके अंदर कुछ चेंजेस थे। अब यहाँ पे रेशियो को साथ में ऐड कर दिया गया, इंक्लूड कर दिया कि जो डाटा है आपके पास में अलग-अलग स्कीम्स के अंदर जो प्रिंसिपल है वो क्या है, रेशियो में गिवन है। तो यहाँ पे दो स्कीम्स हैं बेटा, ए और बी। तो अगर मैं कहूँ कि ए और बी किस रेशियो में प्रिंसिपल लग रहा है, टू रेशियो थ्री में, तो हम प्रिंसिपल क्या कंसीडर कर सकते हैं कि इसमें क्या है टू एक्स और इसमें थ्री एक्स रुपीज लग रहे हैं। बताओ, ये छोटा सा पॉइंट है, ये क्लियर है, ये पॉइंट समझ आ गया। आगे पढ़े क्वेश्चन को। आगे है if scheme A offers simple interest at the rate of 12% per annum for 5 years. Yes, rate है आपके पास 12% फर्स्ट स्कीम के अंदर, ठीक है, और टाइम है आपके पास 5 इयर्स का। And scheme B offer simple interest at rate of 15% and per annum for 4 years. If total interest earned by scheme A and B is 1375, then what will be the value invested in scheme B? B में कितना पैसा लगा है ये आपको फाइंड आउट करना है। अब देखो यहाँ पे भी मेरे पास में तीनों वैल्यूज है क्या, प्रिंसिपल रेट और टाइम की, तो Simple Interest हम कैलकुलेट कर सकते हैं, इधर भी कर सकते हैं। तो टोटल Simple Interest कितना आ गया, पहले अगर देखें तो two x into twelve into five divided by hundred. अगर हम दूसरी स्कीम देखें तो कितना आ गया आपके पास में, three x into fifteen into four by hundred. और ये टोटल वैल्यू कितनी गिवन है आपके पास में, दिस इज 3750। ओके, अब देखो ये कितना हो गया आपके पास, बारह पाँच साठ, साठ दूनी एक सौ बीस, वन ट्वेंटी एक्स।
ठीक है, प्लस बारह, दोनों में हंड्रेड है नीचे, इसलिए हम डायरेक्टली एडअप कर सकते हैं। ये हो गया पंद्रह चौके साठ से एक सौ अस्सी x by hundred is equal to क्या है थ्री सेवन फाइव जीरो, और you can say three hundred x by hundred is equal to three seven five zero. ये इसके साथ कैंसिल आउट हो गया। वैल्यू क्या बच गई मेरे पास, थ्री एक्स। थ्री एक्स की वैल्यू क्या है three seven five zero. Three x की वैल्यू क्या बच गई है, ये देखो ना, ये कैंसिल आउट हो गया बेटा, तो ये यहाँ पे हमारे पास में वैल्यू क्या बचेगी, सिर्फ थ्री एक्स बच गया ना। थ्री एक्स की वैल्यू क्या है थ्री सेवन फाइव जीरो, और हमने यहाँ पे देखा था कि जो बी स्कीम थी उसमें कितना इन्वेस्ट किया, थ्री एक्स इन्वेस्ट किया, दैट मीन्स की वैल्यू आ गई आपके पास में। आंसर क्या आ जाएगा थ्री सेवन फाइव जीरो। ओके, बताओ, दो स्कीम्स है, रेशियो में डाटा गिवन है, रेशियो में data given, that means this is not the exact value. Okay, exact value नहीं है। एग्जैक्ट वैल्यू फाइंड आउट करने के लिए दोनों वैल्यूज को आप किसी न किसी एक नंबर के साथ में मल्टीप्लाई करोगे, ठीक है। अब वो नंबर मुझे नहीं पता क्या है, तो हमने उसके लिए एक वेरिएबल ले लिया एक्स, कि भाई ये तो दो एक्स है और ये तीन एक्स है। क्लियर? यस। नेक्स्ट देखो, नेक्स्ट क्वेश्चन है, a sum becomes 1.6 times of itself in 5 years. पांच साल के अंदर कितना हो रहा है डाटा, 1.6 टाइम्स हो रहा है। At simple rate of interest find the rate of interest, rate of interest find out करो। अब देखो बिल्कुल सिंपल क्वेश्चन है। अगर हमारे पास में, मैं कहती हूँ कि मेरे पास में प्रिंसिपल अमाउंट कितनी थी, 100 थी। अब कह रही 1.6 टाइम्स हो गया, 1.6 टाइम्स हो गया, दैट मीन्स कि कितना हो गया, 160 हो गया, सिंपल। अब देखो टाइम कितना है, 5 ईयर्स है। हाँ जी, अगर मैं यहाँ पे बात करूँ Simple Interest के, Simple Interest कितना है, 60 है। अब 100 पे हम फाइंड आउट कर रहे हैं, दैट मीन्स कि एक साल का Simple Interest जो है that is equal to rate, तो रेट कितना आ गया आपके पास में 60 बाई फाइव, दैट मीन्स कि 12%। आंसर क्या आ जाएगा, 12%। डन। इसी तरह से अगर मान लो यहाँ पे कंफ्यूजन लगती है, ऐसे भी ले सकते हो आप। हाँ जी, वैल्यू मेरी थी 1, 1 से कितनी होगी, 1.6 होगी। Simple Interest कितना मिला मुझे, 0.6 का, ठीक है। टाइम है मेरे पास में कितना, 5 इयर्स। रेट कैसे फाइंड आउट करते हो आप, rate simple interest into 100 divided by what, principal into time. Okay, अब यहाँ पे देखो इस पॉइंट को जब आप रिमूव करोगे तो पॉइंट को रिमूव करने के लिए क्या करोगे, नीचे 10 आ गया, ठीक है। अब यहाँ से देखो ये अपने पास में वैल्यू कितनी आ गई, ये हो गया 50, 50 दूनी 100, कितना आ गया 12%। दोनों केसेस में क्या आएगा, सेम आएगा, कंफ्यूज नहीं होना। हमेशा ध्यान रखो रेट क्या होती है, रेट मतलब कि 100 रुपए पे मुझे कितना इंटरेस्ट मिल रहा है, 100 पे एक साल में कितना मिला, दैट इज रेट। ओके, हाँ जी, नेक्स्ट देखो क्या है, the difference between the interest earned when P is invested for 4 years in a scheme offering 9% per annum, simple interest, and when the same sum P is invested for 2 years, यहाँ पे कितना 4 इयर्स, यहाँ पे 2 इयर्स, ठीक है। Another scheme offering 12% per annum simple interest is 480, what is the value of P? P की वैल्यू आपको यहाँ पे कैलकुलेट करनी है। अब यहाँ पे क्वेश्चन को ध्यान से देखना है, एक सिंपल सा पॉइंट है। देखो डिफरेंस आपके पास में गिवन है, डिफरेंस गिवन है। पहली स्कीम के अंदर क्या कह रहा है कि P इन्वेस्ट किया है 4 इयर्स के लिए 9% पे, Simple Interest ही आ गया, ठीक है। और जो दूसरी स्कीम है, दूसरी स्कीम के अंदर P इन्वेस्ट किया है 12% पर एनम पे, क्लियर, 2 इयर्स के लिए, Simple Interest कितना आएगा? और दोनों का इंटरेस्ट जो डिफरेंस है वो 480 के इक्वल है, दोनों का डिफरेंस 480 के इक्वल, क्लियर। तो ये कितना हो गया, नौ चौके छत्तीस, छत्तीस P minus twenty four P is equal to ये 100 दोनों में आ गया, तो इधर आके बेटा मल्टीप्लाई हो जाएगा, ओके। दैट मीन्स कि ट्वेल्व पी की वैल्यू कितनी आ गई, 48,000, बारह चौके अड़तालीस, वैल्यू कितनी आ गई आपके पास में, 4000 के इक्वल आ गया। So answer will be option D, 4000 will be the correct answer, 4000 will be the correct answer. Done. Next देखिए, हाँ जी, नेक्स्ट क्वेश्चन है as per agreement with a bank, ये सी सेट 2014 के अंदर क्वेश्चन आया हुआ था, सी सेट 2014 के अंदर क्वेश्चन आया हुआ था। तो मैं आपको बता दूं, देखो 14 के अंदर एक क्वेश्चन आया था इंटरेस्ट पे बेस्ड, जिसको बिल्कुल ही सिंपल सा था, इंस्टॉलमेंट पे था, कोई इसके अंदर इंटरेस्ट का इतना खास रोल नहीं था, बस थोड़ा सा ये लगा सकते कि इंटरेस्ट पे बेस्ड क्वेश्चन था, ठीक है। और उसके बाद में आया 2018 के अंदर इंटरेस्ट पे बेस्ड क्वेश्चन, जो कि कंपाउंड इंटरेस्ट पे बेस्ड था, ठीक है। हाँ जी, 14 में क्वेश्चन आया है, उसके बाद में 2018 में क्वेश्चन आया है। इसके अलावा कहीं पे भी Simple Interest और कंपाउंड इंटरेस्ट का क्वेश्चन देखने को नहीं मिला। बट मैं क्यों करा रही हूँ आपको, एक तो एक स्टूडेंट की रिक्वेस्ट थी, उसके ऊपर मैं करा रही हूँ कि हाँ जी Simple Interest कंपाउंड इंटरेस्ट पे क्वेश्चन कराया जाए। दूसरा जो पॉइंट था वो ये है कि हाँ जी 4 साल के बाद में हमें इंटरेस्ट पे बेस्ड क्वेश्चन मिला है, दैट मीन्स कि 2022 के अंदर हम अगेन एक्सपेक्ट कर सकते हैं Simple Interest कंपाउंड इंटरेस्ट पे बेस्ड क्वेश्चन। हाँ जी, 4 साल के बाद आया था तो 4 साल के बाद हम दोबारा एक्सपेक्ट कर सकते हैं क्वेश्चन, तो 2022 के अंदर हम एक्सपेक्ट कर सकते हैं Simple Interest कंपाउंड इंटरेस्ट पे। अगर इस थ्योरी को अगर हम लेके चलते हैं तो एग्जाम में आ सकता है क्वेश्चन, ओके। और देखो आप बिल्कुल सिंपल क्वेश्चंस आते हैं, कोई डिफिकल्ट नहीं है, आप इसको स्किप करना है नहीं चाहिए मेरे हिसाब से इस पार्ट को, क्योंकि अगर डिफिकल्ट पार्ट हो तो उसको स्किप करना बनता है, बट इजी पार्ट को नहीं। तो अब यहाँ पे देखो क्या है? As per agreement with a bank a businessman had to refund a loan in some equal instalment. एक बिजनेसमैन है, उसको इक्वल इक्वल इंस्टॉलमेंट के अंदर रिफंड करना है लोन को विदाउट इंटरेस्ट। अब यहाँ पे देखो इंटरेस्टिंग पॉइंट क्या है कि वो कह रहा है विदाउट इंटरेस्ट, मतलब इंटरेस्ट तो लगा ही नहीं रहा, मीन्स कि जितना भी आपकी टोटल अमाउंट है उसको इक्वल इक्वल पार्ट में उसने डिवाइड कर दिया और हर इंस्टॉलमेंट के अंदर वो वो पार्ट वो उसको दे रहा है, ठीक है। आफ्टर पेइंग 18 इंस्टॉलमेंट, अगर मान लो मैं मान के चलूँ कि मेरे पास में जो इंस्टॉलमेंट है, ठीक है, वो एक्स रुपीज की है, तो 18 इंस्टॉलमेंट के अंदर उसने कितना डाटा पे कर दिया, 18x। देन यही का आफ्टर पेइंग 18 इंस्टॉलमेंट, 18 इंस्टॉलमेंट पे कर दी है, he found that 60% of his loan was refunded, कि 60% लोन उसका खत्म हो गया। कितना है ये, 60% ऑफ टोटल लोन उसका खत्म हो गया, ये कह रहा है। Done. How many instalment were there in the agreement, कह रहा है बताओ एग्रीमेंट के अंदर टोटल कितनी इंस्टॉलमेंट थी, कितनी इंस्टॉलमेंट थी भाई। 18 इंस्टॉलमेंट के अंदर 60% लोन खत्म हो गया, तो टोटल क्या होता है पहले ये बताओ। टोटल मतलब 100% मीन 60% लोन रिफंड हो गया कितने में, 18 इंस्टॉलमेंट्स में। तो 100% लोन कितने में हो जाएगा, अगर हम बात करें 1% तो 1% कितना हो गया 18/60, और 100% की अगर हम बात करें तो क्या हो गया मल्टीप्लाई बाय 100। क्लियर, ये हो गया छह तिया अठारह, दैट मीन्स कि टोटल नंबर ऑफ इंस्टॉलमेंट कितनी है 30, तो आंसर कितना आ जाएगा आपके पास 30। बिल्कुल सिंपल है, ये सब कुछ भी लिखने की जरूरत नहीं थी, जस्ट एक बार आपको समझाने के लिए मैंने बताया है कि हाँ जी इतना पे हो गया, दैट मीन्स कि टोटल का इतना चला गया। क्लियर, कोई जरूरत नहीं थी, डायरेक्टली आप इसको कर सकते हो, डायरेक्टली हम इसको कर सकते हैं। ओके, बताओ इसके अंदर कोई भी डाउट हो तो। अभी सी सेट के पॉइंट ऑफ व्यू से जो मुझे इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस लगे तो वो मैंने आप लोगों के साथ में आज Simple Interest के क्वेश्चंस डिस्कस किए, और नेक्स्ट QUANTITATIVE APTITUDE के क्लास के अंदर हम कंपाउंड इंटरेस्ट के क्वेश्चंस डिस्कस करेंगे। Okay, so class is over, thank you so much, मिलते हैं नेक्स्ट क्लास के अंदर। अगर कुछ समझ आया तो लाइक करेंगे, शेयर करेंगे वीडियो को, हाँ जी लाइक करेंगे, शेयर करेंगे अपने फ्रेंड्स के साथ में। Thank you.